नमस्कार, NMF news देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ अभिषेक पुंडीर। हिंदुस्तान और पाकिस्तान दो ऐसे देश हैं जहां क्रिकेट की दीवानगी चरम पर देखने को मिलती है, खासकर जब जब मैच भारत पाकिस्तान का हो। वर्ल्ड कप 2023 का आगाज हो चुका है, भारत इस टूर्नामेंट को होस्ट कर रहा है, पाकिस्तान खेलने के लिए भारत आया हुआ है, उसमें एंकर, एम्पायर और तमाम स्टाफ भी उनके साथ आया था। लेकिन यहां भी पाकिस्तान ने अपनी घोर बेइज्जती करवा ली, अपनी भद पिटवा ली, जैसा कि वो अक्सर दुनिया में विश्व पटल पर करवाता आया है। दुनिया भर में पाकिस्तान की भद पहले से ही पिटी हुई है और अब बीच वर्ल्ड कप में उसकी एक एंकर को हिंदुस्तान से बाहर निकाल दिया गया है। पाकिस्तान की जानी मानी खेल एंकर जैनब अब्बास अपने पिछले कुछ सोशल मीडिया पोस्ट के कारण कानूनी मुसीबत में फंस चुकी है, जिसके चलते भारत में चल रहे विश्व कप 2023 के लिए आईसीसी की कमेंटेटर्स लिस्ट में शामिल इस महिला पत्रकार की पिछले सोशल मीडिया पोस्ट को की जांच की गई, उसमें पाया गया कि इनकी पोस्ट में हिंदू देवी देवताओं पर अभद्र टिप्पणी की गई थी और उन पर उनका अपमान किया गया था। ऐसे आरोपों की जब जांच की गई तो ये जांच सही पाई गई, जिसके बाद एहतियातन जैनब को आनन फानन में भारत से बाहर भेज दिया गया। फिलहाल वो दुबई में है। हालांकि आईसीसी ने इस घटना पर अभी तक कोई टीका टिप्पणी नहीं की है, क्योंकि ये दो देशों के बीच का मामला है और ऐसे में आईसीसी अपनी कोई टिप्पणी नहीं करता। पाकिस्तान का एक news चैनल है समा टीवी, उसने अपने एक्स अकाउंट पर, जो पहले ट्विटर था, उस पर लिखा है, उसके मुताबिक जैनब अब्बास ने भारत छोड़ दिया है। सुरक्षा के लिहाज से जैनब ने भारत छोड़ा है, वो मौजूदा वक्त में दुबई में है। उन पर साइबर क्राइम और पुराने भारत विरोधी ट्वीट करने का आरोप है। इसके बाद फ्री प्रेस जर्नल की रिपोर्ट के मुताबिक विनीत जिंदल नामक भारतीय वकील ने बीसीसीआई के साथ मिलकर जैनब के खिलाफ शिकायत दर्ज की थी। विनीत जिंदल की तरफ से ट्विटर पर लिखा गया कि बीसीसीआई और गृह मंत्रालय को भेजे गए शिकायत पत्र में जैनब अब्बास को आईसीसी वर्ल्ड कप 2023 में प्रेजेंटेटर के रूप में भारत और हिंदू धर्म के खिलाफ अपमानजनक भड़काऊ पोस्ट के लिए हटाने की मांग की गई। अतिथि देवो भव सिर्फ उनके लिए जो हमारे देश और हिंदू धर्म का सम्मान करते हैं, लेकिन भारत विरोधी का हमारी धरती पर स्वागत कतई नहीं है। हालांकि विश्व कप के पहले जैनब ने एक ट्वीट और किया था जिसमें वो बेहद उत्साहित नजर आई थी। 2 अक्टूबर को यह ट्वीट किया गया था। इस ट्वीट में उन्होंने लिखा था कि हमारी तरफ क्या है, इस पर हमेशा उत्सुकता थी। मतभेदों से ज्यादा कल्चर की समानताएं, मैदान में प्रतिद्वंदी, लेकिन मैदान के बाहर दोस्ती, एक ही भाषा और आर्ट के लिए प्यार और बिलियन लोगों का देश यहाँ प्रतिनिधित्व, कंटेंट बनाने और काम में बेस्ट लोगों में से एक्सपर्टीज लाने के लिए क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 में आईसीसी एक बार फिर भारत में होने के लिए विनम्र हूं। हफ्तों का सफर अब शुरू हो चुका है। हालांकि बीच वर्ल्ड कप में ही उन्हें यह हिंदुस्तान से बाहर भेज दिया गया है। कुछ कई मीडिया रिपोर्ट्स का कहना है कि सुरक्षा कारणों की वजह से और कई का कहना है जिस तरह से उन्होंने हिंदू देवी देवताओं का अपमान किया था उस वजह से वर्ल्ड कप के बीच में ही जैनब को हिंदुस्तान से बाहर भेज दिया गया है। आप इस खबर पर क्या राय रखते हैं? अपनी राय हमें कमेंट कर जरूर बताइएगा। नमस्कार।